फिल्म आदीपुरुस को लेकर बढ़ा विवाद अब नेता श्रेफ अलिक खान पर जौनपुर में दर्ज हुआ मुकदमा रावण के पॉजिटिव विक्तित को लेकर इंटर्वुम में दिया था बयान बीजेपी नेताओं ने भी उठाए सवाल बिहार के बाद अब यूपी की बारी राजबर से गले मिले ओएसी प्रिस्पा नेता श्रुपाल यादो की तारीफ बड़ा गडबंदर बनाने की तैयारी उत्तर प्रदेश के हाथ रस में फैक्टरी का भांडा फोल गधे की लीड एसिट और भूसे से बना रहा था नामिक कमपनियों के मसाले पुलिस की छापे मारी में हुआ खुला सा सुप्रीम कोर्ट पहुचा किसान आंदोलन का मामला सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने मांगा किसान संगंटनों का वेवरा हरियाणा पंजाब और दिल्ली सरकावर को भी वेजा नोटिस समाधान के लिए कमेटी कठित करने का आदेश धीली के किसान आंदोलन के समर्थन में भृतेन में धर्ना प्रदरशन खारिस्तां समर्थ को ने किया आंदोलन बरिमिंगम में भारतिय कॉंसलेट के सामने बैनर पॉस्टर के साथ हुआ प्रदरशन जन्वरी से कई स्मार्टफोन में काम नहीं करेगा वाट्सेप आयोस 9 और एंड्रोइड 4.0.3 ओपरेटिंग सिस्टम जैसे पुराने वर्जिन पर चलने वाले मोबाइल में काम नहीं करेगा वाट्सेप बिर्टेन से G7 की बैठक के लिए भारत को मिला नियुता बिर्टानी प्रधानमंत्री बॉरिस चॉंसन ने भारत और अस्ट्रेलिया और दक्षिन कोरिया को अगले 37 समिट में स्वामिल होने के लिए भीज़े चिठी 2021 के गरतन देश पर प्रूप का थिती होंगे बिर्टेन के पीम बॉरिस चॉंसन जहर देकर 33 को मारने वाले आरोपियों को नौइमबई पुलिस ने किया गिरत्तार आरोपियों के पास से पुलिस ने बरामत की 33 की खाल और नापुन वन ने जिव सनक्षन अधिने मुनी 72 के तहत मामला दर्ज इस थाने नापुन को रोजकार देने में फ्यत्भाव का लगाया आरोप जब तक नहीं मिलेगा रोजकार प्रदर्शन करती रहेगी इस थाने नापुलिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले